Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। हाथ फड़कने का क्या मतलब होता है? दोस्तों, पिछले वीडियोस में मैंने महिलाओं और पुरुषों की आंखें फड़कने का और होंठ फड़कने का मतलब बताया था। यदि वह वीडियोस आपको देखना है तो नीचे दिए गए लिंक पर जाकर देख सकते हैं। यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, आज के दौर में यदि हम हाथ फड़कने की बात करें तो आज की युवा पीढ़ी सिर्फ इसे एक अंधविश्वासी मानती है, परंतु यदि हम शास्त्रों की बात करें, खास तौर पर सामुद्रिक शास्त्र की, तो सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार व्यक्ति का शरीर अत्यंत संवेदनशील माना जाता है, जो कि भविष्य में होने वाली शुभ और अशुभ घटनाओं से अवगत कराता है। ऐसा माना जाता है कि सामुद्रिक शास्त्र या अंग शास्त्र की रचना कार्तिकेय जी ने की थी, जिसमें मनुष्य के अंगों के फड़कने का विस्तृत विवेचन किया गया है। इसके अनुसार अंगों के फड़कने के पीछे कई गूढ़ रहस्य छिपे हुए हैं, जो समय-समय पर व्यक्ति को शुभ और अशुभ घटनाओं से अवगत कराते रहते हैं। इस शास्त्र में हाथों के फड़कने का भी विस्तृत विवेचन किया गया है। तो आइए जानते हैं हाथ फड़कने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार यदि किसी मनुष्य का दायां हाथ फड़कता है तो यह अत्यंत शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि ऐसे व्यक्ति को निकट भविष्य में धन लाभ अथवा मान सम्मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति हो सकती है। वहीं दाएं हाथ की यदि हथेली फड़कती है तो भी यह अत्यंत शुभ संकेत माना जाता है। निकट भविष्य में आपको मान सम्मान या पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति हो सकती है। वहीं यदि किसी मनुष्य का दायां हाथ का अंगूठा फड़कता है तो भी यह अत्यंत शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि निकट भविष्य में आपको शुभ समाचार मिलने के आसार हैं। दोस्तों, हाथों की उंगलियां फड़कना भी अत्यंत शुभ माना जाता है। यह यह संकेत देता है कि निकट भविष्य में आपकी किसी प्रिय से मुलाकात हो सकती है अथवा आपके संबंध और अधिक मधुर हो सकते हैं। आइए जानते हैं यदि किसी मनुष्य का बायां हाथ फड़कता है तो क्या मतलब होता है। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार यदि किसी मनुष्य का बायां हाथ फड़कता है तो यह अत्यंत शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि बाएं हाथ के फड़कने पर व्यक्ति को उसकी पुरानी कोई खोई हुई कीमती वस्तु की प्राप्ति हो सकती है अथवा भविष्य में उसे किसी नए अवसर की प्राप्ति हो सकती है। वहीं बाएं हाथ की हथेली का फड़कना स्वास्थ्य लाभ की तरफ इशारा माना जाता है, या यूं कहें कि यदि किसी बीमार व्यक्ति के बाएं हाथ की हथेली फड़कती है तो उसे जल्दी स्वास्थ्य लाभ हो सकता है। वहीं बाएं हाथ का अंगूठा फड़कना शुभ नहीं माना जाता। ऐसा माना जाता है कि यदि किसी मनुष्य के बाएं हाथ का अंगूठा फड़कता है तो निकट भविष्य में उसे किसी अशुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है या किसी विशेष प्रकार की हानि होने का संकेत माना जाता है। दोस्तों, आइए जानते हैं यदि हाथों की उंगलियां फड़कती हैं तो इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार यदि किसी मनुष्य के हाथों की उंगलियां फड़कती हैं, बाएं हाथ की अथवा दाएं हाथ की, तो इसे अत्यंत शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि यदि आपके हाथों की उंगलियां फड़क रही हैं तो निकट भविष्य में आपकी किसी प्रिय से मुलाकात हो सकती है अथवा किसी शुभ समाचार की प्राप्ति अवश्य होती है। दोस्तों, ये तो हो गई शास्त्रों से संबंधित बातें। आइए जानते हैं विज्ञान के अनुसार मनुष्य के हाथों के फड़कने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, विज्ञान के अनुसार मनुष्य के हाथों का फड़कना व्यक्ति के जीवन की एक आम प्रक्रिया है। यदि आपका हाथ ज़्यादा फड़के अथवा लगातार फड़के तो आप किसी कुशल चिकित्सक से परामर्श अवश्य लें। कारण कुछ भी हो, सभी की अपनी अलग-अलग मान्यताएं मानी जाती हैं। विज्ञान की माने तो हाथों का फड़कना व्यक्ति के जीवन की एक आम प्रक्रिया है, परंतु यदि शास्त्रों की माने, खासतौर पर सामुद्रिक शास्त्र की, तो हाथों के फड़कने के पीछे कई गूढ़ रहस्य छिपे हुए हैं जो समय-समय पर व्यक्ति को शुभ और अशुभ घटनाओं का संकेत देते हैं। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आज की जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।